Pharma sector ने कोविड में इतना पैसा कमाया, पर अगर मुझे सही में पहले से पता होता तो मैं भी इसमें पैसा कमा लेता।
पैसा ही पैसा होगा।
लेकिन ये सेक्टर है ही ऐसा कि समझ में ही नहीं आता है। फॉर्मुलेशंस, एपीआईज, कस्टम सिंथेसिस, ये सब नाम है या टंग ट्विस्टर, इसके आगे तो कुछ समझ में ही नहीं आता है।
अरे यार इतना भी मुश्किल नहीं है, तू एक एक करके बता प्रॉब्लम कहाँ है।
चल पहले ये बता ये फॉर्मुलेशन होता क्या है।
चल मैं सिंप्लीफाई करके बताता हूँ। ये एक टैबलेट है, इसमें जो प्रोडक्ट है इसे फार्मा की लैंग्वेज में फॉर्मुलेशन कहते हैं। ये फाइनल प्रोडक्ट होता है।
अच्छा, परसों मैं डिवीज लैबोरेटरीज के बारे में पढ़ रहा था, पर वहाँ लिखा था कि डिवीज लैबोरेटरीज फॉर्मुलेशंस में है ही नहीं, वो कुछ एपीआईज वगैरह कुछ बनाती है। भाई ये बताइए एपीआईज होते क्या है?
एपीआईज यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, ये रॉ मटेरियल होते हैं जिनसे फाइनल प्रोडक्ट यानी फॉर्मुलेशंस बनते हैं। देखो इस टैबलेट पर यहाँ पर इनके एपीआईज मेंशन किए गए हैं।
सो तू ये कहना चाहता है कि फॉर्मुलेशंस की एक्सपर्टाइज अलग कंपनी के पास होती है और एपीआईज की एक्सपर्टाइज अलग कंपनी के पास होती है।
सही पकड़े हैं।
अच्छा चल एक और लास्ट ये भी बता दे कि कस्टम सिंथेसिस होते क्या है।
कस्टम ये वर्ड क्या बताता है? मतलब तुम्हारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाई गई चीज। अभी स्वाद अनुसार तुम्हारे पास फाइनल रेसिपी तो है, बट तुम्हें बल्क में इसका मैन्युफैक्चरिंग नहीं करना। जब तुम ये बल्क मैन्युफैक्चरिंग किसी और कंपनी को दे देते हो तब उसे कस्टम सिंथेसिस कहते हैं।
अच्छा चल लास्ट लास्ट एक और लास्ट। अच्छा एक बात बता, ये डिवीज कंपनी है कैसी?
चल मैं तुझे इस पर एक डिटेल्ड वीडियो दिखाता हूँ। हीरो मूवीज में हीरोज तो इंपॉर्टेंट होते ही है, लेकिन उनके हीरो बनने में एक पर्सन का बहुत बड़ा हाथ होता है।
हाँ, हीरोइन का।
अरे नहीं नहीं, हीरो के साइड किक का। हर हीरो का एक साइड किक भी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे शेरलॉक होम्स के केस में डॉक्टर वॉटसन, मुन्ना के केस में सर्किट एंड वीरू के केस में
जय। बट मंदार ये बात तो तुम्हारी ठीक है, बट यहाँ पे तुमने मुझे स्टॉक के डिस्कशन के लिए बुलाया था ना, ये हम फिल्मी बातें क्यों कर रहे हैं?
तो हीरो को जैसे साइड किक चाहिए, वैसे ही किसी भी बड़ी फार्मा कंपनी को साइड किक के तौर पे लो कॉस्ट में एपीआई देने वाली company and custom synthesis manufacturing करने वाली कंपनी चाहिए होती है।
पर एक बात बताओ, अगर हम यहाँ पे हीरो साइड के फार्मा कंपनी के बारे में बात ही कर रहे हैं तो हीरो कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं ना, साइड किक में क्यों इन्वेस्ट करना है?
लेकिन सोचो अगर वो साइड किक सिर्फ एक हीरो का साइड किक नहीं बल्कि 10-12 हीरोज का साइड किक हो तो सोचो कितनी बड़ी वैल्यू बन सकती है।
मंदार प्लीज मेटाफर्स में बात करना बंद करो और बताओ हम कौन सी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं।
अरे तुमने थंबनेल नहीं देखा क्या? The company is Divi's Labs.
देखो मंदार, हम इस सेक्टर को डिस्कस ही क्यों कर रहे हैं आज मुझे समझ में नहीं आ रहा। कोविड is history now, pharma का टाइम था, now that Covid is gone, pharma is gone.
लेकिन कोविड गया मतलब लोग बीमार नहीं पड़ेंगे ऐसा थोड़ी है। एंड फंडामेंटली अच्छे कंपनीज को ऐड करने के लिए जब सेक्टर ट्रेंडिंग ना हो, ये तो सबसे बेस्ट टाइम है। एंड कभी भी किसी भी सेक्टर को ऐसे राइट ऑफ नहीं करना चाहिए।
तो मंदार ये भी बताइए कि ये स्टॉक 30 से 35% अपने ऑल टाइम हाई से करेक्ट क्यों हुआ है?
अरे आस्था, लेकिन ऐसे करेक्शंस आते रहते हैं। लास्ट 12-13 इयर्स में the stock of Divi's has corrected by more than 20% 4 times. लेकिन इसी दौरान कंपनी ने 21% सीएजीआर रिटर्न्स दिए। So this is all part and parcel of equity investing.
Mandar, अगर मेरा विजन लॉन्ग टर्म है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ऐसे स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करके रखूं। I mean fundamental नाम की भी तो कोई चीज़ होती है। अगर कंपनी के फंडामेंटल्स ही स्ट्रॉन्ग नहीं है तो इन्वेस्ट करने का क्या पॉइंट है? अगर मैं डीवीज के रीसेंट रिजल्ट्स को जो क्वार्टर टू के थे उनको देखूं तो उन्होंने उसके जो कस्टम सिंथेसिस है उन्होंने इतना बुरा परफॉर्म किया है एंड तुम्हें फ्यूचर ब्राइट लग रहा है, I don't know why.
सी, कोविड के टाइम पे डीवीज के APIs were extensively used in drugs like molnupiravir, लेकिन अब कोविड जाने के बाद उनके अर्निंग्स थोड़े से नॉर्मलाइज हो गए। सो ऑब्वियसली कस्टम सिंथेसिस के बिजनेस ने बहुत बुरा किया है in Q2, but the management is confident कि उन्होंने इतने ऑर्डर्स की पाइपलाइन अब तक पहले कभी नहीं देखी। So I expect the company to do well in future.
Mandar, तुम मुझे बस एक चीज़ एक्सप्लेन करो, ये जो तुम उनके कस्टम सिंथेसिस की बात कर रहे हो, अगर कंपनी एक्चुअली इतना अच्छा कर रही है एपीआई और कस्टम सिंथेसिस में तो फॉर्मुलेशन क्यों नहीं बना लेती? I mean अगर तुम रॉ मटेरियल बना रहे हो तो फाइनल प्रोडक्ट भी बना ही लो ना, फॉरवर्ड इंटीग्रेशन कर लो।
सी, कंपनी के मैनेजमेंट ने हमेशा से मेंटेन किया है कि उन्हें फॉर्मुलेशंस के बिजनेस में नहीं जाना है। Even with in APIs company का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। उनका फोकस सिर्फ ये है कि हम कम प्रोडक्ट्स बेचेंगे लेकिन हाई मार्केट शेयर वाले प्रोडक्ट्स बेचेंगे। So in my opinion company का मैनेजमेंट का जो फोकस है that is very very good and they exactly know what they want to do.
Mandar, Divi's में इन्वेस्ट करने का टाइम था तीन से पाँच साल पहले, अब तो सारे एडवांटेजेस खत्म होते दिख रहे हैं मुझे।
Huge hindsight bias. जब हमें पता है कि आगे क्या हुआ तो पास्ट के डिसीजन जस्टिफाई करना बहुत ईजी है। तुम देखो डिवीज जैसी अच्छी फंडामेंटल वाली कंपनी मिलना बहुत मुश्किल है। डेट फ्री है, 35% रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, रेवेन्यू ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ दोनों अच्छा है and operating profit margin 40%।
Thirty eight percent थे क्यू टू में। एंड डीवीज पे तुम इतना ज़्यादा क्यों बोल रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा। इसके numbers seem to be like too good to be true.
समझो तो सही अक्यूज करने से पहले डिवीज ने बहुत अच्छा बैकवर्ड इंटीग्रेशन किया है। एपीआईज बनाने के लिए चाहिए होते की स्टार्टिंग मटेरियल्स या इंटरमीडिएट्स। इसके लिए सारे एपीआई कंपनीज चाइना पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हुआ करते थे। डिवीज ने वही काम इन हाउस कर दिया है, जिससे उनका कॉस्ट तो कम हुआ ही है और चाइना पे डिपेंडेंस भी बहुत कम हो गया है।
मतलब Mandar, I still feel that Divi's जो है वो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है अपने एक्सपोर्ट्स पे। चलो वो तो जाने दो, जो उनका कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो भी एक चैलेंजिंग एक्टिविटी है, क्योंकि जो उनका काकीनाडा में प्लांट है अभी तक उनको गवर्नमेंट से उसका अप्रूवल नहीं मिला।
सी, एक्सपोर्ट पर डिपेंडेंस तो इंडियन फार्मा सेक्टर का कैरेक्टरिस्टिक है। That is a given if you are considering to invest in Indian pharmaceutical companies. और रिगार्डिंग केपेक्स अप्रूवल, देखो ये चीज़ें कंपनी के हाथ में नहीं है, these are inherent risks in the company.
Mandar, इतनी बार मैं तुम्हारे मुंह से इस इंडस्ट्री के लिए, इस कंपनी के लिए इनहेरेंट रिस्क सुन चुकी हूँ ना, मेरे को समझ में नहीं आ रहा ऐसे इनहेरेंट रिस्क और चैलेंजिंग वाली कंपनी में तुम्हें इन्वेस्ट ही क्यों करना है। और कोई कंपनी और कोई सेक्टर पकड़ लो, उनमें भी तो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स अच्छे हैं।
तुम रुको यार, हम गौरव सर से ही पूछते हैं, अब वही इस आर्ग्यूमेंट को सुलझा सकते हैं।
तो आज किस बात पे लड़ रहे हो भाई तुम?
सर मैं आस्था को कह रहा था कि डिवीज फंडामेंटली कितनी स्ट्रॉन्ग कंपनी है। I mean APIs and custom synthesis में इनसे अच्छा प्लेयर कोई है ही नहीं। But what do you think about the future of this company?
ये डेफिनेटली यार फोकस्ड प्लेयर है, ठीक है। मतलब एपीआईज में मेरे को लगता है कि फार्मा इंडस्ट्री में एक फोकस्ड प्लेयर यही हैं जो एक प्रॉपरली फोकस कर रहे हैं एपीआई पे, और एक एक्सपोर्ट मार्केट है फार्मा इंडिया के लिए, राइट?
Right
तो उस हिसाब से काफ़ी अच्छे पोजीशन है, no doubt in it.
Sir, और वैल्यूएशंस की भी हम बात कर रहे थे कि वैल्यूएशंस हमेशा से Divis lab के 60-70 पे हिस्टोरिकली ट्रेड होता था, अभी 30 के नीचे आ गया है। सो एक लॉन्ग टर्म अगर हमें अप्रोच रखना है, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करनी है, तो does this valuation seem like very attractive right now?
मतलब अट्रैक्टिव तो होनी ही पड़ेगी ना यार, अभी तो हमने मॉडल पोर्टफोलियो में ऐड किया है इसको, राइट? वैल्यू पोर्टफोलियो में ऐड किया है, तो डेफिनेटली मतलब अभी जिस तरह से चल रहा है, जिस वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, राइट, और जो ग्रोथ एक्सपेक्टेड है, राइट, और जैसा मैंने बोला कि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है ये इंडिया की, जैसे ही मार्केट्स थोड़ी सी इंप्रूव होंगी, यूएस मार्केट और यूरोप मार्केट्स, राइट, तो I am sure that growth will be back, right. और तो उस हिसाब से वैल्यूएशन एट दिस लेवल अगर एक लॉन्ग टर्म होराइजन के हिसाब से देखते हैं, at least three plus years perspective से, तो मुझे लगता है कि अट्रैक्टिव वैल्यूएशन है डेफिनेटली।
Sir, my also the question is that Divi's backward integration भी कर रहा है, what if अगर कोई और प्लेयर इस एपीआई इंडस्ट्री में आता है तो?
नहीं, बट आया कहाँ है, मतलब कोई आ ही नहीं पाया ना इतना टाइम से, मतलब सब प्लेयर्स हैं बट सब मेजरली अगर मैं देखता हूँ जो भी बड़े प्लेयर्स अगर हम बात करें, राइट, तो everyone is focusing on formulations. अभी केमिकल प्लेयर्स ही हैं जो थोड़ा बहुत क्या कहते हैं एपीआई की तरफ फोकस कर रहे हैं। अब we have to see, but again they are chemical focused हैं, एपीआई पे फोकस करके वो कितना लाइफ साइंसेज में अपना पोजीशनिंग बना पाते हैं, अपना मार्केट बना पाते हैं, तो that is yet to be seen. Even PI industries भी फोकस कर रहा है लाइक फार्मा केमिकल्स पे, right, but again as I said कि दे आर सो स्मॉल अगर हम कंपेयर करेंगे डिवीज से, तो और बाकी कोई प्लेयर तो कर ही नहीं पाया ये चीज़।
Okay, so this was all about Divi's laboratories, जहाँ पे हमने उसके बुल एंड Bearish दोनों अप्रोचेस को समझा, उनकी स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस को भी समझा, एंड ये भी समझा कि उनके पास एक कॉम्पिटिटिव एज क्यों है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें एंड मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर भी करें। एंड आपको और भी पता चल चुका है कि हमारे मॉडल पोर्टफोलियो का भी पार्ट है, तो क्योंकि हम मॉडल पोर्टफोलियो की बात कर रहे हैं, अगर आपको जानना है कि हमारे मॉडल पोर्टफोलियो में और कौन सी कंपनीज हैं, do visit our website and you can also use the coupon code that is shown on the screen, जहाँ पे आपको मिलेगा डिस्काउंट हमारे मॉडल पोर्टफोलियोज पर। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.
अरे तो कोविड गया तो मतलब लोग बीमार थोड़ी बीमार थोड़ी पड़ेंगे। <laughs>
Oh no! Epic.
अरे कोविड गया मतलब लोग बीमार नहीं पड़ेंगे क्या? एंड दूसरी बात मैं भूल गया हूँ। <laughs>
भूली नहीं थी, फंबल हुआ था, there is a difference.
हाँ तो मेरा भी फंबल ही होता है तब ये कुछ ये भी।
ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
पहले समझो तो सही अक्यूज करने से पहले। डीवीज
फिर वही, पहले समझो तो सही, अक्यूज करने से पहले। अरे पहले पहले दो बार क्यों बोल रहे हैं?
पकड़ मेरे को, मेरे को जानता नहीं है ये।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ इतना नहीं लोग नोटिस करेंगे।
इस डायलॉग पे अटकने जैसा कुछ नहीं है, बट मंदार इसी डायलॉग पे अटकेगा।
एक ही बार फंबल हुआ है, इतना क्या वायलेंट हो रही है?
तीन बार बोल रहे हैं तो तीसरी बार है तेरे डायलॉग का।
हाँ ठीक है, चलता है उतना।
इंडियन फार्मा सेक्टर, अरे नहीं नहीं, इंडियन फार्मा इंडस्ट्री, अरे नहीं नहीं, अरे क्या बोल रहा है?
स्क्रिप्ट ही चेंज कर दी क्या मतलब चीटिंग मैं नहीं कर रही, उठ जा रास्ता।
<laughs> वही तो कि पॉइंट क्या है कि हाई प्रॉफिट मार्जिन का। <laughs>
चल मैं तुझे इस पे एक डिटेल्ड वीडियो बता बताता हूँ। <laughs> दिखाता हूँ।